नमस्कार बच्चों, विनिंग एज स्टडी पॉइंट में आपका एक बार फिर स्वागत है। और लास्ट क्लास में मैंने आपको काफ़ी सारे हाफ एंगल फॉर्मूले लिखवाए थे और मैंने ये बताया था आप लोगों को कि बच्चों वो फॉर्मूले अब आपके जितने भी क्वेश्चंस आते चले जाएंगे, टॉपिक्स आते चले जाएंगे, उन सबके पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। और ये क्वेश्चंस अब आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, ठीक है, और आपके आगे के जो चैप्टर्स आ रहे हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि सभी बच्चों ने वो फॉर्मूले रिवाइज कर लिए होंगे और जल्दी से उन सारे फॉर्मूलों को एक बार फिर वीडियो पॉज करके उनको रिवाइज कीजिए और उन फॉर्मूलों को ओपन करके अपने सामने रख लीजिए, ताकि अब मैं क्वेश्चन करवाना शुरू करूं तो आप फॉर्मूलों से पूरी तरीके से रूबरू हों, ठीक है, और एक भी कंसेप्ट आपका मिस ना हो। लेकिन जो बच्चे मेरी बात नहीं सुन रहे हैं, हो सकता है उनको बाद में इन बातों से पछताना पड़े। क्यों? क्योंकि फिर वो ट्रिग्नोमेट्री सही से नहीं सीख पाएंगे और उनको बाद में दिक्कत होगी। तो प्यारे बच्चों, जितनी जितनी बातें मैं आपको यहाँ समझा रहा हूँ, कह रहा हूँ, वो आप सुनते चले जाएं, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री का कंसेप्ट पक्का करना बहुत जरूरी है, क्योंकि बच्चों यह आपको ट्वेल्थ में भी बहुत काम आएगा। आप ये मत सोचिए कि ट्वेल्थ में किसी एक चैप्टर में काम आएगा, वो कम से कम आपको तीन चार चैप्टरों में काम आएगा, ठीक है। इलेवेंथ के अंदर भी कम से कम दो से तीन चैप्टरों में आपको काम आएगा। तो बच्चों इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि ट्रिग्नोमेट्री को बहुत अच्छे सीखिए। मैं इतनी इतनी जो आठ आठ नौ नौ क्लासें एक चैप्टर के लिए बना रहा हूं, और हो सकता है इसकी तकरीबन मैं चौदह पंद्रह क्लासें बनाऊंगा ट्रिग्नोमेट्री की। तो इसका रीजन एक ही है बच्चों कि ट्रिग्नोमेट्री की इतनी सारी क्लास देने का रीजन यही है कि ये दो साल की इन्वेस्टमेंट हो रही है आपकी, क्योंकि एक बार अगर आप ट्रिग्नोमेट्री बहुत अच्छे से सीख गए तो आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ में झंडे गाड़ के ही आओगे। मतलब आप लोगों को अब माउंट एवरेस्ट चढ़ जाना है सिर्फ और सिर्फ किसके दम पर? ट्रिग्नोमेट्री के दम पर। तो चलिए शुरू करते हैं। फॉर्मूला आप लोगों ने रिवाइज कर लिया होगा, तो अब शुरू करते हैं बच्चों, ध्यान से सुनिएगा। Sine square six x minus sine square four x बराबर sine two x sine ten x के बराबर हमें प्रूफ करना है। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैंने आपको एक फॉर्मूला लिखवाया था, वो फॉर्मूला कुछ इस प्रकार था। मैं एक मिनट, एक मिनट, एक बच्चा, अच्छा, फॉर्मूला आपका इस प्रकार था कि sine square A minus sine square B बराबर sine A minus B sine A plus B. याद आया धुंधला धुंधला कुछ भी?
याद आया? ठीक है, तो इस तरीके से ये एक फॉर्मूला था। ठीक है बच्चों, अच्छा अब जब ये फॉर्मूला हम लोगों ने बच्चों कर लिया तो क्वेश्चन करने में भी ज्यादा टाइम नहीं लगेगा हमें। लेफ्ट हैंड साइड उठाना है, sine square six x minus sine square four x, ठीक है, ये क्या बनेगा, sine A minus B sine A plus B. तो ये बन गया साइन सिक्स में से ये टू एक्स और ये साइन फोर सिक्स और four ten x, hence proved. तो प्यारे बच्चों आप देख सकते हैं कि कितना इजी कंसेप्ट है ये, आप देख सकते हैं कि कितना इजी कंसेप्ट है। दो नंबर का क्वेश्चन और ऐसे करना है। आइए अब इसको भी सीखते हैं। ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, इसको सीखते हैं। इसमें आप लेफ्ट हैंड साइड लीजिए। अच्छा, अब आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा कि साइन स्क्वायर एक्स बराबर one minus cos square x. आपने अच्छे से ये फॉर्मूला पढ़ रखा है, हाँ कि ना? पढ़ रखा है ना? जब पढ़ रखा है और शायद एक फॉर्मूला ये भी पढ़ रखा है आपने कि कॉस स्क्वायर एक्स बराबर one minus sine square x, पढ़ा है, टेंथ क्लास में ही पढ़ा है। तो बस समय आ गया है अप्लाई करने का, तो कीजिए। कॉस स्क्वायर एक्स बराबर one minus sine square x, तो क्या मैं इसे वन माइनस, क्या मैं इसे one minus sine square two x लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। क्या मैं इसे one minus sine square six x लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। क्यों? क्योंकि इस फॉर्मूले के द्वारा। अच्छा, one minus sine square two x, minus अंदर जाएगा, minus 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 plus sine square six x. मेरे प्यारे बच्चों वन से वन कैंसिल हो गया, साइन स्क्वायर सिक्स एक्स को आगे रखिए, साइन स्क्वायर टू एक्स को पीछे रखिए। क्या ये बिल्कुल सेम इस फॉर्मूले को अप्लाई करता हुआ दिखाई दे रहा है? दिख रहा है ना? तो चलिए sine square sorry sorry sine six minus two x sine six x plus two x. तो मेरे प्यारे बच्चों अब आपको क्लियर हो गया होगा कि हमें क्या करना था। देखिए हैंस प्रूव्ड हुआ कि नहीं हुआ। तो क्वेश्चन देख के घबराना नहीं है। क्वेश्चन के अगर आपको बेसिक फॉर्मूले पता है तो मैंने जैसा कि हर बार कहा है, आप हर बार क्वेश्चन को अपनी उंगलियों पे नचाएंगे। बस फॉर्मूलों का ज्ञान होना चाहिए और फॉर्मूले की इतनी अच्छी प्रैक्टिस होनी चाहिए कि अगर आप आंख बंद करके भी क्वेश्चन करें तो एग्जैक्ट फॉर्मूला पुट करें और क्वेश्चन बिल्कुल सही करें। तो मैं ऐसा चाहता हूं कि आपकी उंगलियों तक को भी फॉर्मूला याद करें, याद हो जाए।
कि अगर आप जानबूझ के भी चाहे ना कि क्वेश्चन भाई गलत करके देखते हैं, लेकिन आपकी उंगलियाँ उसको सही चला दें, ठीक है। जिस प्रकार आप अपने दोस्त के साथ जितनी मर्जी बातें करते हुए रोड पे चलिए, लेकिन आपको जिस मंजिल पे जाना होता है, अपने घर पे जाना होता है या जहाँ भी जाना होता है, वहाँ अपने आप आपके कदम चलते जाते हैं। तो बस आपके हाथों को भी वैसा ही बनाना है कि आप चाहे किसी भी किसी भी चीज को पढ़ रहे हो, किसी भी चीज को सीख रहे हो, लेकिन जब आप उस चीज को अंजाम तक पहुँचाने की कोशिश करें तो आपकी उंगलियाँ अपने आप वहाँ तक पहुँचा दें, ठीक है। तो बस आपका क्वेश्चन नंबर 12 और 13 मैंने करवा दिया है, फटाफट नोट कीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। तो वीडियो पॉज करके आप लोग इस क्वेश्चन को नोट कीजिए, फिर मैं क्वेश्चन नंबर आप लोगों को करवाता हूँ, क्वेश्चन नंबर 20 करवाता हूँ बच्चों मैं आपको, ठीक है, क्योंकि 20 रह गया था, 20 करवाते हैं। चलिए ये मिटा दूँ। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 14 सभी बच्चों से हो गया होगा, मैं उम्मीद करता हूँ, ठीक है। अगर नहीं हुआ तो चलो कोई बात नहीं, मैं अभी यहाँ पे बोर्ड पे भी करा दूँगा जिन बच्चों से नहीं हुआ। फिलहाल क्वेश्चन नंबर चलिए शुरू करते हैं 20, पहले 20 करते हैं फिर 14 भी करा दूँगा। क्वेश्चन नंबर 20 है आपका, sine x minus sine three x upon sine square x minus cos square x, proof करना है टू साइन एक्स के, प्रूफ करना है टू साइन एक्स के। अच्छा, अब ध्यान से देखिए बच्चों, क्या देखना है ध्यान से कि अगर आप इसको प्रूफ करने चलेंगे तो प्यारे बच्चों ऊपर आपको sine A minus sine B दिखाई देगा, दिख रहा है सभी बच्चों को sine A minus sine B दिखाई देगा, लेकिन मेरे प्यारे बच्चों sine A minus sine B तो दिखाई दे रहा है, लेकिन हमने एक शर्त रखी थी कि भाई साइन ए यानी एंगल ए जो होगा वो एंगल बी से बड़ा होना चाहिए, लेकिन यहाँ तो केस कुछ और ही चल रहा है, यहाँ पर साइन ए छोटा हो गया और साइन बी बड़ा हो गया। तो चलिए इसमें भी एक खेल खेलते हैं। हम क्या करेंगे, ऊपर से माइनस कॉमन निकालेंगे तो ऑब्वियस सी बात है अब ये एक ही जगह पर आ जाएगा, माइनस वाली चीज प्लस में हो जाएगी, प्लस वाली चीज माइनस में हो जाएगी। और हमने क्या देखा, हमने देखा कि भाई ये चीज अब किसमें आ गई है, देखो ए एंगल अब बड़ा हो गया है, बी एंगल अब छोटा हो गया है, मतलब हमने उसको उसकी पोजीशन दे दी, समझ रहे हो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अब हमें क्या पता भाई एक्स ए है या थ्री एक्स ए है, हमने तो बस माइनस कॉमन लेके एंगल ए की जगह पे पोजीशन ले आए थ्री एक्स की और एंगल बी की जगह पे पोजीशन ले आए एक्स की, ताकि हमारे हमें जो हमने जो हम समझ के चल रहे थे बड़े और छोटे का हिसाब किताब वो हमें सेटिस्फाई हो जाए।
ठीक है, तो हमने कर दिया सेटिस्फाई। जब सेटिस्फाई वहाँ से कर दिया तो यहाँ से भी कर देते हैं। क्यों? क्योंकि जब यहाँ से मैं माइनस कॉमन लूँगा तो मुझे प्यारे बच्चों एक फॉर्मूला बनता हुआ दिखाई देगा। मुझे क्या बनता हुआ दिखाई देगा? फॉर्मूला बनता हुआ दिखाई दे रहा है, इसलिए मैंने ऐसा किया। क्यों? क्योंकि sine square minus cos square तो कोई फॉर्मूला होता ही नहीं है, ठीक है, लेकिन cos square minus sine square formula होता है, तो मैंने माइनस कॉमन लिया, माइनस से माइनस काटेंगे, लगाएँगे formula sine A minus sine B, two, हाँ जी माइनस है तो कॉस पहले, cos A plus B upon two, sine A minus B upon two. और मेरे प्यारे बच्चों cos square minus sine square x formula होता है कॉस टू एक्स का, चाहो तो आप अपने रजिस्टर में देख लो, मैं करवा चुका हूँ। क्या फॉर्मूला होता है? कॉस टू एक्स। चलिए टू कॉस तीन और एक चार एक्स बटा दो, साइन तीन में से एक गया दो एक्स बटा दो, कॉस टू एक्स, इससे एक कटेगा दो, इससे एक कटेगा two cos two x sine x cos two x. तो लीजिए कॉस टू एक्स से कॉस टू एक्स खत्म, two sine x, hence proved. यही प्रूफ करना था, हो गया। देख रहे हो कितना सिंपल क्वेश्चन है। तो बच्चों इस प्रकार से सिंपल सिंपल क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहे हैं, ठीक है, और कह रहे हैं कि आओ मुझे सॉल्व कर दो फटाफट। तो लीजिए हमने कर दिया। क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 है sine two x, sine two x plus sine two x plus two sine four x plus sine six x, sine six x is equal to, proof करना है किसके बराबर, प्रूफ करना है कॉस स्क्वायर एक्स और साइन फोर एक्स, इसके बराबर प्रूफ करना है। ये प्रूफ करना है बच्चों में। तो हो गया जी, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड ले लेंगे, ठीक है। अच्छा अब एक बात बताओ, मुझे साइन फोर एक्स चाहिए आंसर में, तो क्या मेरे पास यहाँ पे तो अभी साइन फोर एक्स है ही, तो मैं काम करूँगा ना, मैं इससे पंगे लूँगा क्यों, मैं इसको साइड करूँगा, मैं इसको साइड कर दूँगा, और उसके बाद जैसा कि मुझे फॉर्मूला बनाना आता है मैं बनाऊँगा। भाई भाई बड़ा एंगल कौन सा है, साइन सिक्स एक्स, मैं इसको आगे लिख लूँगा। क्यों कर रहा हूँ मैं ऐसा काम भाई? भाई अरेंजमेंट हमेशा ऐसी करनी चाहिए कि आपका काम आसान हो। आप भाई एग्जामिनर का काम आसान थोड़ी करने जा रहे हैं, आप तो अपना काम आसान करना चाह रहे हैं कि भाई अगर आपका काम आसान होगा तो ऑब्वियस सी बात है एग्जामिनर को भी आसान लगेगा, ठीक है। लेकिन अगर भाई आप टफ तरीके से करेंगे, उल्टा सीधा उसमें अगड़म बगड़म पुट कर देंगे, तो फिर क्या होगा, फिर एग्जामिनर को भी उल्टा सीधा लगेगा, वो भी अपने हिसाब से नंबर देगा। तो हम क्या करेंगे, हम क्वेश्चन को इतने अच्छे से अरेंज करेंगे कि एक एक पॉइंट क्लियर होता चला जाए। तो हमने साइन सिक्स एक्स बड़े एंगल को आगे रख लिया, इसके बाद मैंने भाई साइन टू एक्स को रखा। क्यों रखा? क्योंकि साइन फोर एक्स तो मुझे आंसर में चाहिए, तो मैं तो भाई उसको साइड रखूँगा ना। जो चीज मुझे पहले से मिली हुई है मैं उसको छेड़ूं क्यों, ठीक है। जो नहीं मिली है उसके साथ हम पंगे लेंगे, ठीक है। तो लो भाई, हमें साइन फोर एक्स पहले से ही मिला हुआ है तो उसको हम साइड कर देते हैं। हमें नहीं मिला है तो साइन सिक्स एक्स और साइन टू एक्स, तो इसको हमें पंगे लेके यहाँ तक पहुंचाना है। तो चलिए शुरू करते हैं गेम। क्या ये अब आपको sine A plus sine B जैसा दिखाई दे रहा है? बिल्कुल दिखाई दे रहा होगा। और अब आप इसमें एक फॉर्मूला लगाएँगे, कौन सा? Two sine A plus sine B, तो साइन पहले आएगा क्योंकि प्लस है, A plus B upon two cos A minus B upon two plus two sine four x, two sine छह और दो कितना होता है आठ, कॉस छह में से दो गया चार, सही बात है, plus two sine four x, इससे कटेगा चार, इससे कटेगा दो, two sine four x cos two x two sine four x, ठीक है। अच्छा साइन फोर एक्स तो चाहिए ही, तो मेरे को बच्चों कॉमन आता हुआ दिखाई दे रहा है, मुझको कॉमन आता हुआ दिखाई दे रहा है, टू भी दिखाई दे रहा है, साइन फोर एक्स भी, टू भी साइन फोर एक्स भी, ये मेरे को क्या आता दिखाई दे रहा है, ये मुझे कॉमन आते हुए दिखाई दे रहा है। तो जब कॉमन आते हुए दिखाई दे रहा है तो कॉमन निकाल लो, टू भी निकाल लो और साइन फोर एक्स भी निकाल लो, तो अंदर क्या बचा कॉस टू एक्स, और ये तो पूरा ही कॉमन आ गया, तो अंदर क्या बचा वन, ठीक है। चलिए अच्छा, अब बच्चों याद करो फॉर्मूला, याद करो फॉर्मूला, एक फॉर्मूला याद करो, cos two x is equal to two cos square x minus one. याद आया ये फॉर्मूला? याद आ गया ये फॉर्मूला? कब करवाया था? लास्ट क्लास में करवाया था। कॉपी अपना रजिस्टर वगैरह निकालो और उसमें ये फॉर्मूला देखो, और जो बच्चे इस चीज को फॉलो नहीं कर रहे हैं उनको समझने में तकलीफ आएगी भाई, तो इसलिए कृपया करके वो कॉपियों में अपने फॉर्मूलों को लिखें और जो मैं समझा रहा हूं उसे देखें। तो बच्चों cos टू एक्स बराबर किसके बराबर था? Two cos square x minus one. और प्यारे बच्चों जब मैं ये माइनस वन उठा के इस तरफ लाऊँगा तो क्या ये प्लस का हो जाएगा, और ये किसके बराबर रह जाएगा? टू कॉस स्क्वायर एक्स के बराबर रह जाएगा। सही बात है। तो लीजिए टू साइन फोर एक्स और cos two x plus one किसके बराबर है? टू कॉस स्क्वायर एक्स के। कहाँ से निकाला हमने? फॉर्मूले से। तो चलिए सॉल्व करते हैं। टू टू जा फोर कॉस स्क्वायर एक्स और साथ में क्या है साइन फोर एक्स। तो लीजिए हेंस प्रूव्ड है, सिंपल।
है ना नकली क्वेश्चन बिल्कुल। तो देखो आपको बस क्या याद होना चाहिए, आपको बस फॉर्मूला याद होना चाहिए, उसके बाद तो आप क्या करोगे, आराम से क्वेश्चन सॉल्व कर दोगे। तो मैं यही बात बार बार आप लोगों से बोल रहा हूं कि कृपया करके फॉर्मूले याद कीजिए और फॉर्मूले लिखिए कॉपी में। अगर आप फॉर्मूलों को अच्छे से रिवाइज करेंगे, अच्छे से याद करेंगे, तो आप एक सिंगल क्वेश्चन भी ऐसा नहीं है जो आपसे ना हो। तो जल्दी से नोट कीजिए, कुछ और क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहे हैं, तो इसको नोट कीजिए, फिर मैं आपको कुछ और क्वेश्चंस करवाता हूं। तो आइए बच्चों एक क्वेश्चन और हो जाए, क्वेश्चन नंबर 14, सॉरी 14 नहीं 24, 14 तो करा दिया मैंने, 24 देखो क्या लिखा हुआ है, cos 4x बराबर one minus eight sine square x और cos square x। पहले 24 देख लो, फिर मैं 22 करवाता हूं, ठीक है। चलिए ये है, लेफ्ट हैंड साइड उठाएंगे बच्चों, cos 4x। अच्छा जल्दी से बताओ, क्या मैं cos 4x को 2 इंटू में 2x लिख सकता हूं? जल्दी बोलो, हाँ कि ना, ठीक है। अच्छा अब आप लोगों को अगर मैं एक बात याद दिलाऊं, हाफ एंगल फॉर्मूला, ध्यान से देखिएगा, half angle formula cos 2x बराबर क्या हुआ करता था, 2 cos square x minus one. मैंने यही समझाया था ना आपको कि बच्चों अगर यहां पे 2 है तो 1 हो जाएगा, अगर यहां पे 4 है तो यहां पर 2 हो जाएगा, यहां पर 5 है तो मैंने क्या बताया था कि वो 5 बाय टू हो जाएगा। यानी हाफ एंगल फॉर्मूला किसका नाम है कि जो भी यहां पर एंगल होगा उसका हाफ हो जाएगा। यानी आप चाहो तो इसको ऐसे लिखो चाहे मत लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन आपको यहां पे दिख क्या रहा है, cos 4x। तो बच्चों cos 4x को मैं जब हाफ एंगल फॉर्मूले में बदलूंगा तो क्या वो 2 cos square 2x minus one बनेगा कि नहीं बनेगा? डेफिनेटली बनेगा। अच्छा अब मुझे एक सिंपल सी बात बताइए कि बच्चों ये जो cos square 2x है इसका भी तो एक फॉर्मूला है, कौन सा? cos square 2x है, ठीक है, इसका भी एक फॉर्मूला बनेगा। कैसे? देखो ध्यान से देखना कैसे बनेगा फॉर्मूला। अच्छा मैं इस cos square 2x को, मैं इस cos square 2x को क्या ऐसे लिख सकता हूं, one minus sine square 2x? जल्दी बोलो, लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। क्यों लिख सकता हूं? क्योंकि cos square 2x का, यानी कि चलो ये छोड़ो, cos 2x का formula one minus two sine square x होता है कि नहीं होता है? जल्दी बता दो। हाँ जी बोलो भाई, ये जो मैंने लिखा आपके सामने कि भाई ये cos 2x का formula one minus two sine square x होता है, तो हाँ जी cos 2x का फॉर्मूला खोला मैंने one minus sine square two x, यही खोला। अच्छा सॉरी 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 बच्चों, सॉरी सॉरी सॉरी, मेरी गलती है, एक गड़बड़ कर दी मैंने, एक गड़बड़ी कर दी मैंने, cos square two x, sorry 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 sorry, एक गड़बड़ी कर दी। गड़बड़ी क्या कर दी कि बच्चों ये cos four x है, ठीक है। अब इस cos four x को जैसा कि मैंने कहा कि भाई इसे एंगल में खोल दीजिए, इसे क्या कर दीजिए, एंगल में ओपन कर दीजिए। तो बच्चों cos two x को मैं one minus two sine square x लिख सकता हूं, तो क्या मैं cos four x को one minus one minus two sine square two x लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। क्यों? क्योंकि एंगल फोर है तो एंगल कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, तो one minus two sine square two x लिख सकता हूं इसको ऐसे ओपन करके। अच्छा, अब कुछ बच्चों को यह पूछना होगा कि आपने यही फॉर्मूला क्यों लगाया, ये वाला क्यों नहीं लगाया, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर मैं ये भी लगा दूंगा ना तो मैं उससे भी कर दूंगा, लेकिन मैं इसी फॉर्मूले को क्यों लगाना चाहता हूं? तो इसको इसलिए लगाना चाहता हूं क्योंकि मुझे वन के बाद माइनस चाहिए, और यहां वन के बाद माइनस है, लेकिन यहां पे क्या है, वन से पहले माइनस है, ठीक है। करने को हम इससे भी कर लेंगे, फिर इसको अंदर को चेंज करेंगे आइडेंटिटी वाले से, लेकिन उससे कर लेंगे तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा बस। तो वन माइनस टू, प्यारे बच्चों स्क्वायर को ऊपर कॉमन ले लो, ठीक है। अब जल्दी से बताओ साइन टू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, two sine x cos x, याद आया? साइन टू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, two sine x cos x, ठीक है। तो चलिए ओपन करते हैं, टू का square four, sine square x cos square x, one minus four two जा eight, sine square x cos square x, hence proved. क्या यही प्रूफ करना था? देखो हो गया ना प्रूफ, तो है बिल्कुल सिंपल। तो बच्चों बस आपको फॉर्मूले का ज्ञान होना चाहिए, मैंने जैसा कि बताया तो बहुत ही सिंपल हो जाएगा, ठीक है। वीडियो पॉज कीजिए, नोट कीजिए, ठीक है। फॉर्मूले आपको मैं यहाँ पे बार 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 लिख लिख के बताता रहूंगा, ठीक है। नोट कर लिया होगा अब तक आपने, ठीक है, वीडियो पॉज करके नोट कर लिया होगा। अब क्वेश्चन वैसे मेरे को 21 करवाना था, लेकिन मैं पहले एग्जांपल करवाऊंगा क्योंकि एक एग्जांपल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आया है, ठीक है। और वो एग्जाम्पल कौन सा है तो जरा ध्यान देंगे। वो एग्जाम्पल है एग्जाम्पल नंबर 17, ये है। बाकी एग्जाम्पल आप खुद कर सकते हैं, ठीक है, बाकी एग्जाम्पल आप खुद कर सकते हैं। एग्जाम्पल नंबर 16, 15 ये आप खुद करेंगे, ठीक है। बाकी एग्जाम्पल मैं करवाऊंगा, पहले एग्जाम्पल नंबर 17 कराता हूं मैं आपको। कौन सा कराता हूं? एग्जाम्पल नंबर 17।
सेवनटीन लिखा है प्रूव that, prove करो sine five x minus two sine three x plus sine x upon cos five x minus cos x, ठीक है, माइनस कॉस एक्स, और फिर इसमें फॉर्मूला लगाना है, ये प्रूव करना है टेन एक्स। तो चलो भाई खत्म। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। कैसे बच्चों, मुझे एक बात बताओ, मुझे क्या बनाना है? टेन एक्स बनाना है। तो टेन कब बन सकता है? जब sine x upon cos x हो तब जाके टेन बन सकता है, सही बात है। तो यानी हमें साइन एक्स को किसी प्रकार से सेपरेट करना पड़ेगा। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों, सेपरेट तो हम कर लेंगे, लेकिन सेपरेट करके क्या हमारा काम चल पाएगा? तो मुझे तो दूर दूर तक नहीं लगता कि हमारा काम चल पाएगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास एंगल में थ्री एक्स भी है, एंगल में फाइव एक्स है, तो इन सबको छोटा करके कहां तक पहले पहुंचना पड़ेगा? वन एक्स तक। मेरी बात समझ में आ रही है? इन सबको, इन सारे एंगलों को काट पीट के छोटा कर करके कर करके हमें पहले कहां तक पहुंचना पड़ेगा? वन तक, तभी तो प्रूफ कर पाएंगे। क्योंकि भाई फाइव को थ्री को, ये तो भाई फाइव और थ्री जो है वो तो एक्स से बड़े हैं ना, तो पहले इनको सॉल्व कीजिए, इनको छोटा कीजिए और छोटा करके कहां तक पहुंचिए? एक्स तक, फिर बात बनेगी। तो कैसे बनाएंगे बात, तो चलिए शुरू करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड लीजिए, साइन फाइव एक्स लेंगे और साथ में लेंगे प्लस साइन एक्स। क्यों लेंगे? क्योंकि इसके आगे टू लगा हुआ है तो इसको जरा साइड कर दो। एक रीजन तो ये है, एक रीजन और भी है कि भाई फाइव और वन छह होता है और छह का हाफ होता है तीन, तो तीन इधर भी आ जाएगा, तीन इधर भी आ जाएगा, तो कॉमन लेने में आसानी होएगी। तो कोई सी भी बात पकड़ लो, एक ही चीज है, ठीक है। और नीचे तो कुछ भी कॉमन, कुछ भी साइड करने की जरूरत है नहीं। तो चलिए इस पे भी फॉर्मूला लगाएंगे sine A minus, sorry sine A plus sine B का, और इसमें लगाएंगे cos A minus cos B का। तो चलिए sine A plus sine B, तो two sine A plus B upon two, plus है तो कॉस बाद में आएगा, A minus B upon two, ठीक है। कॉस ए माइनस बी, तो पता ही है जब माइनस लगता है तो माइनस का two sine A plus B upon two sine A minus B upon two, सही बात है, क्योंकि कॉस के बीच में माइनस है तो ये लगेगा फॉर्मूला। चलिए टू साइन पांच और एक छह एक्स बटा दो, पांच में से एक गया चार एक्स बटा दो, two sine three x minus का टू साइन पांच और एक छह एक्स बटा दो साइन चार एक्स बटा दो, तो इससे कटेगा तीन, इससे कटेगा दो, इससे कटेगा तीन, इससे कटेगा दो, two sine three x cos two x Two sine three x minus का two sine three x sine two x, ठीक है। ऊपर से कॉमन, ऊपर से कॉमन जल्दी बता दो फटाफट फुर्ती से, क्या क्या कॉमन आ रहा है? टू और साइन थ्री एक्स, टू और साइन थ्री एक्स क्या आ रहा है? कॉमन आ रहा है, निकाल लो कॉमन। टू और साइन थ्री एक्स कॉमन आ रहा है, तो अंदर क्या बचा? अंदर बचा cos two x minus one, नीचे क्या बचा? Minus two sine three x और ये sine x, sine two x, ठीक है। क्या क्या कटा? साइन थ्री एक्स से साइन थ्री एक्स, टू से टू कट गए बच्चों, टू से टू। अच्छा अब बच्चों cos two x minus one, याद करो फॉर्मूला, cos टू एक्स बराबर two cos square x minus one होता है। क्या होता है? माइनस वन होता है, ठीक है। अच्छा एक फॉर्मूला ये भी होता है, cos two x is equal to one minus two sine square x, एक फॉर्मूला ये भी होता है, ठीक है। अच्छा अब इस वाले फॉर्मूले को जाने दो। अच्छा जरा ध्यान से देखना, अब ये प्लस का वन उठ के जब इधर आएगा बच्चों तो माइनस का वन हो जाएगा, तो बचेगा क्या? माइनस का टू साइन स्क्वायर एक्स, हाँ कि ना भाई? जब प्लस का वन उठ के इस तरफ आएगा तो क्या बन जाएगा? माइनस का वन। दिख रहा है ना सभी बच्चों को? सभी बच्चों को दिख तो रहा है? अच्छा अब अब मुझे जल्दी से बताओ ऊपर क्या दिखाई दे रहा है आपको? Cos two x minus one, नीचे क्या दिखाई दे रहा है? माइनस का साइन टू एक्स। अब जल्दी से गौर से बताइए cos two x minus one किसके बराबर है? किसके बराबर है? माइनस का टू साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है। ये रहा माइनस, हाँ जी, साइन टू एक्स को ओपन करेंगे तो अभी अभी मैंने फॉर्मूला बताया क्या होता है, two sine x cos x. Two से टू कटा, माइनस से माइनस कटा, एक साइन से एक साइन कटा, बचा क्या? Sine x upon cos x. और sine x upon cos x क्या होता है? Tan x. देखो हो गया प्रूफ, है ना, बिल्कुल नकली एक नंबर। तो ऐसे इजी इजी क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहे हैं, तो बस आपको थोड़े से फॉर्मूलों का इंतजार करना है, फॉर्मूले देखने हैं और क्या करा देना है, सॉल्व करा देना है। तो मेरे प्यारे बच्चों बहुत आसानी से हम इसको कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद में एक क्वेश्चन और करवा रहा हूं, तो जल्दी से नोट कीजिए, फिर एक क्वेश्चन और को ट्राई करवाता हूं मैं, ठीक है। इसे नोट कीजिए, जल्दी से नोट कीजिए इसे। इसके बाद मैं करवाता हूं आपको एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन। कौन सा करवाता हूं? एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन, ठीक है।
ठीक, ये मिटा दूं, वीडियो पॉज करके कर लिया होगा। एग्जाम्पल नंबर 14 करा रहा हूं और उसके बाद सारे एग्जाम्पल आपको खुद ट्राई करने हैं, ठीक है। और अपनी तरफ से अभी कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन मत करना, अभी होमवर्क बताऊंगा क्या क्या करना है आपको, ठीक है। होमवर्क मैं अभी बस इस क्वेश्चन के बाद ही बता दूंगा आपको। तो देखो लिखा है एग्जाम्पल नंबर 14 में, so that tan 3x tan 2x tan x बराबर प्रूफ करो tan 3x minus tan 2x minus tan x, ठीक है। हमें ये प्रूफ करना है बच्चों। अब ये क्वेश्चन मैं आपको क्या बताऊं कि कितना इजी है, कैसे। अगर आप देख रहे होंगे इसमें एक चीज देख रहे होंगे इस क्वेश्चन में, क्या देख रहे होंगे कि जो सबसे बड़ा एंगल है वो बाकी दो एंगल के सम के बराबर है। जो सबसे बड़ा एंगल है वो बाकी के दो एंगल के सम के बराबर है। तो बस मेरा काम आसान हो गया जी यहीं से। और ऊपर से एक बात और अच्छी है कि सारे के सारे टर्म्स टेन में है, किसी और में नहीं है। तो मतलब मेरे लिए काम एक आसान हो गया। क्या आसान हो गया? So we can say that, हम कह सकते हैं कि, क्या कह सकते हैं कि बच्चों जो ये बड़ा एंगल है वो अपने बाकी दो एंगल के सम के बराबर है। सही बात है, यानी जो 3x है वो किसके बराबर है, 2x plus x के, ठीक है। अब इसको ऐड करने की जरूरत नहीं है। अब क्या करो, टेकिंग बोथ साइड टेन, दोनों तरफ टेन ले लो, तो ये बन जाएगा टेन थ्री एक्स और ये बन जाएगा tan two x plus x. सही बात है। अच्छा, अब ये टेन थ्री एक्स को यहीं रहने दो और इसमें लगाओ फॉर्मूला कौन सा, टेन ए प्लस बी का। तो क्या बनेगा, tan A plus tan B one minus tan A tan B, ठीक है। चलो इसके नीचे कुछ नहीं तो है, इस, इस पूरे को इससे मल्टीप्लाई और इसको इस पूरे से मल्टीप्लाई करो, tan three x one minus tan two x tan x tan two x plus tan x, ठीक है। वन से कोई फर्क नहीं पड़ता। अंदर मल्टीप्लाई करो, वन से करोगे टेन थ्री एक्स, अंदर मल्टीप्लाई करोगे tan three x tan two x tan x बराबर tan two x plus tan x. अब क्या करो, इन दोनों को उठा के यहां ले आओ, टेन थ्री एक्स माइनस का टेन टू एक्स माइनस का टेन एक्स, और इस पूरे को इस पूरे को उठा के, ये माइनस का उठा के उस तरफ ले जाओ तो प्लस का हो जाएगा, तो tan three x, tan two x और टेन एक्स। तो क्या बच्चों आपको ये प्रूफ हो गया, हाँ कि ना? देखो अब ये मत कहना कि सर ये वाला हिस्सा इधर आ गया, ये वाला हिस्सा इधर आ गया, अरे किधर भी आ गया है तो दोनों बराबर ही, हमें बराबर ही तो प्रूफ करना था, तो बस जी हैंड्स प्रूफ्ड। कोई दिक्कत? सारी बातें क्लियर हो गई? ठीक है, तो फटाफट इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए। अब इसी क्वेश्चन में कुछ चेंज करके दे रहा हूं मैं आपको। क्या चेंज करके दे रहा हूं? थ्री की जगह आप ले लेना सेवन, टू की जगह ले लेना फाइव और एक्स की जगह ले लेना आप टू। थ्री की जगह ले लेना आप सेवन, टू की जगह पे ले लेना आप फाइव और एक्स की जगह पे ले लेना आप टू एक्स। इसी चीज को प्रूफ करके दिखाओ, ठीक है। यही सेम क्वेश्चन दिया है, बस इनकी जगह पे ये चेंज करना है आपको, ठीक है। अच्छा, और साथ ही साथ कुछ होमवर्क दे रहा हूं, होमवर्क दे रहा हूं, हो जाए तो ठीक, नहीं होगा तो कोई बात नहीं, अगली क्लास में तो मैं कराऊंगा ही, ठीक है। होमवर्क है आपका मिसलेनियस, मिसलेनियस समझ रहे हो, 3.4 के बाद जो एक्सरसाइज है, ठीक है, उसमें करना है आपको क्वेश्चन नंबर एक से लेके सात तक। मिसलेनियस में क्वेश्चन नंबर एक से लेके सात तक। पेज नंबर कौन कौन सा है? पेज नंबर है भाई तैंतीस और चौंतीस पे, पेज नंबर थर्टी थ्री और थर्टी फोर में, ठीक है। मिसलेनियस का क्वेश्चन नंबर वन टू सेवन और एक क्वेश्चन ये दिया है मैंने आपको करने के लिए, ठीक है। तो इतने क्वेश्चन दे दिए हैं और काफी सारे क्वेश्चन करा दिए हैं, ठीक है। थ्री पॉइंट थ्री के सिर्फ दो, दो से तीन क्वेश्चन और बच गए हैं, उसके बाद मिसलेनियस भी शुरू होएगी, मिसलेनियस के क्वेश्चन मैंने दे दिए हैं, ठीक है। तो दो तीन क्लास का और रह गया ये चैप्टर, फिर ये खत्म हो जाएगा। बाकी फिलहाल अच्छे से ये सारी चीजें सीखिए, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। चलिए बाय।